हलो स्टूडेंग्स बूड मॉर्नीं आज हम लोग क्लास एट विशाइन हिंदी व्याकरण में जो 29 अध्याय दिया है जो 29 लेशन दिया है जिसमें विज्यापन लेखन के बारे में बताया है तो आज का जो हमारा टॉपिक है आज का जो हमारा प्रक्रण है वह है विज्यापन लेखन आज के वीडियो में हम लोग विज्यापन विज्यापन है क्या विज्यापन का उद्देश क्या है और विज्यापन बनाते समय हमें किन-किन बातों का ध्रान रखना चाहिए इसके ब के संयोग से बना है विज्यापन शब्द वी और ग्यापन के संयोग से बना है वी उपसर का अर्थ है जो वी उपसर लगा है विज्यापन शब्द में उसका का अर्थ है उसका अर्थ है विशेश तथा ग्यापन शब्द का अर्थ क्या है ग्यापन शब्द का अर्थ है सूचना अथवा जानकारी देला ठीक है विग्यापन शब्द वी और ग्यापन के संयोग से बना है विञ्यापन का उध्देश उपभोगता की उत पाइद के प्रति रूचित जागरत करना और उसे खरीदने के लिए विवस करना है विज्यापन का उद्देश उपभोगता की उद्पात के प्रति रुचिक जाकरत करना तथा उसे खरीदने के लिए विवश करना है इससे उद्पादन करता लाभान्मित होता है और वस्तु की बिक्री में वृद्धी होती है ठीक है आजकर दोरदर्शन तथा पत्र पत्रिकाएं विज्यापनों से भरी रहती है आजकर हम देखते हैं कि दोरदर्शन और जो पत्र पत्रिकाएं आ रही है वो विज्यापनों से भरी रहती है उसमें तमाम विज्यापन छपे रहते हैं विज्यापन के माध्यम से ग्राहक वस्तु के गुड़ों एवं लाभों से परिचित होता है यानि विज्यापन के माध्यम से जो ग्राहक होते हैं वो वस्तु के गुड़ों और लाभ से क्या होता है परिचित होता है उसके बारे में जानकारी उसे मिलती है ठीक है? तो विज्यापन बनाते समय हमें किन-किन बातों का ध्यान रखना चाहिए तो सबसे पहले जो विज्यापन हो वो आकरशक, रंगीन एवं सूचना प्रद हो विज्यापन कैसा हो विज्यापन आकर्शक रंगीन एवं सूचना प्रद्ध हो दूसरा विज्यापित वस्तु का नाम संचिप्त एवं आकर्शक होना चाहिए अगिला विज्यापन वस्तु की विशेस्ताओं को उजावर करने में सक्षम हो विज्यापन कैसा हो विज्यापन उस वस्तु की क्या विशेस्ता है उसको बताने में सक्षम हो अगिला जो विज्ञापन हो वो अन्य ब्रांड से बेहतर साबित करने में सक्षम हो यानि जो बस्तु है वो अन्य ब्रांड से क्या है बेहतर है इसको साबित करने में सक्षम हो तो जो विज्ञापन हो वो कैसा हो विज्ञापन अन्य ब्रांड से बेहतर साबित करने में सक्षम हो और एक और बात का हमें ध्यान देना चाहिए कि तुकबंदी वाली पंक्तियों का प्रयोग भी सम्भव है तो इस प्रकार से आज के वीडि बनाते समय किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए इसके बारे में जाने आज के वीडियो में बस इतना ही धन्यवाद